दोस्तों नमश्का सश्रीकाल हधाब नमश्का दोस्तों अंसुने किस्餐 का आज हम 5 भाँ एपोसौड लेकर आ रहे हैं और इन एपोसबों के माधियमसे हम जान रहे हैं कि किस दरे से कॉम्पनी की शुरुआत हुई कैसे नावंकरन हुआ किस तरह से पहली बार software बना और किस तरह से leg setting हुई और company का business कैसे चालो हुआ form कैसे बना और साथ में हमने ये भी जाना कि form को किस तरह distribute किया गया और किस तरह से जो पहली बार जो business kit होती थी उस form किस तरह से logo तक पहुचाते थे RD system के बादिर से दोस्तों अन सुने कि इस एपिसोड को आप पूरा देखिए अन तक देखिए क्योंकि इतियास से बहुत सीख मिलती है और आप conclude निकाल के बताईए कि आप इस एपिसोड से इस इतियास से आप क्या सीखने वाले हैं क्योंकि दोस्तों इतियास जो है हमें आने वाले वक्त के अंदर ये मौका देता है कि हम किस तरह से आने वाले समय में जो प्रस्तिती आईगी उस पे वक्त में किस तरह से हम निर्ड़े लें और इस निर्ड़े की वज़े से आप बहुत कुछ सीख पाएंगे दोस्तों आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए बेल आइकन पर बटन दबाईए ताकि आपको नोटिपिक्शन मिलता रहे जोई नया वीडियो डाउनलोड हो और साथ में आप अपनी टीम को भी शेर कीजिए क्योंकि इधियास अगर वो जानेंगे तो उनको आने वाले समय में बहुत सारे इंडेने लेने में सुईदा होगी दोस्तों आज अंसुने किस्ते का पांचवाई एपिसोड है और हम थोड़ा आगे बात चलू करते हैं सब कुछ हो चुका था लेक सेटिंग हो चुकी थी बिझस बन चुका था पहले मेने का बिझस भी आ चुका था लेकिन दोस्तों अभी भी चलग यह था कि शिर्फ वो लोग ही इस बिझस के अंधर जोइन हो रहे थे जो किसी ने किसी से प्रभावई थे जैसे मैंने XYZ को किसी को जॉइन कराया वो भी अपनी जो मिलने वाले लोग है उनको जॉइन करा रहे थे लेकिन बिजनिस कैसे बढ़ेगा किसे पता नहीं हम लोग क्योंकि एक्साइटर थे तो जॉइनिंग हो रही थी टीम में कुछ पूरी कंपणी के अंदर 8-10 लोग जो थे पूरे एक्टिव थे लेकिन ज़्यादा लोग एक्टिव नहीं थे और सब लोग इंफ्लेंस से ही जोइन कर रहे थे प्रोलम भी आ रही थी कि जब हम दूसरी में बड़ी बड़ी मिटिंग्स होती थी सेमिनार्स होती थी बड़े-बड़े आयोजन होते थे और वहांकी स्पिकर्स जो थे ना वो बहुत तेज और दमदार आवाज में बोलते थे और हमारा सपना था सब लोगों का अगर एक साथ बेढ़ गए तो हम बारबार यह सोच ते दे कि यार यह सामने वाला आदमी हमारे वाले में क्या सोच रहा होगा कई मेरे से गलती तो नहीं हो जाएगी और दोस्तों इस वज़े से इस हिचक चाप्स की विज़े से हम नहीं शुरुवात नहीं कर पारे थे और आज सीखने का पॉइंट यही है कि जब भी आप कोई चीज की सुरुवात करते हैं तो थोड़ी हिचकेचाट होती है लेकिन उस काम को जिस काम से आपको डर लगता है उसी काम को अगर आपने लगातार करने का ठान लिया तो धीरी दिने वही काम जिस से आपको डर लग रहा है वही काम आने वाले समय में आपके लिए बहुत आसान बनने जा रहे हैं दोस्तों सुरुवात में कोई मीटिंग लेने के लिए तयार नहीं था लेकिन अब इससे केसे निजात पाई आए तो टी सी चावडा जी और हमारे जिते भी साथी थे उस समय हमने मिटिंग की कि यह तो प्रैक्टिस काई काम है जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो नहीं होगा तो प्रैक्टिस कैसे करी जाएं तो बात आई की प्रैक्टिस करने के लिए हम पहले अपने लोगों के अंदर प्रैक्टिस करते हैं और दोस्तों जब हम अपने लोगों के अंदर प्रैक्टिस करते हैं तो और ज्यादा प्रोलमा आती थी उन लोगों के सामने तो बिल्कुल भी नहीं बोला जाता था और उ तो थोड़ी देर में ही पसिना पसिना हो जाता था बात आगे नहीं बढ़ती थी और हमने लगवक 15-20 दिन तक इसी क्लास अटेंड की कुछ भी रिजन्ट नहीं आया मुझे वो दिन अच्छी तरह याद है जब टीसी चाबडा जी बेरुदान जी करवा और में और तीन-चा आज भी भी आ गए अब जब हमारी बात आई तो मुझे जिस बात केने के लिए बुलाया गया था मैं अपनी बात को पूरी नहीं कर पाया मुझे लगा कि अब मैं इस बात को बीच में कैसे छोड़ूं तो मेरे को 15 मिट बाद टीसी चाबडा जी को बुलाना था स्टेज प बात करने की बिल्कुल भी आदत नहीं थी और वो सुरूर से ही बहुत कम बोलते थे और इस वज़े से बहुत बड़े चलेंग आते थे जब टीसी चाबडा जी को अजमेर की मीटिंग में आपने खड़ा किया तो टीसी चाबडा जी को 15 मिट बात कर दी और आपको आशिर ह काम को आप ठान लें यानि जब भी आपको डर लगता है किसी काम से तो सोच लें जिससे डर लगता है उसी काम को इतनी बार करो बार बार करो कि वो डर आपसे भागना चालू कर दे क्योंकि जब तक आप पानी में कूदों के नहीं तब तक तेरना नहीं सिख सकते और पानी पहला हुआ था लेकिन धिरे धिरे हम खड़े हो कर बोलने लगे निश्यत रुप से हमारी बातों में continuous चीज नहीं थी बहुत सारी जगे हम break कर जाते थे बहुत बार subject की भटक जाते थे बोलना क्या चाते थे बोलकर क्या आ जाते थे इस तरह से बहुत तरह के चले जाते थे लेकिन ये काम continue रखा लगातार करते गए करते गए करते गए तो आज टीसी चावडा जी को आप देख सकते हैं कि वह 8-9 गंटे की speech ले लेते हैं और लगातार बात करते हैं और आज मुझी भी आप देख सकते हैं कि बड़े-बड़े function में और जब training में बात आती तो हम 8 ग चोड़ी meetings का काम करते थे और मैं बहुत सोबा के साली हूं कि मेरी apply में BC चावडा जी हैं और BC चावडा जी का ये जो काम है जिन्दगी भर याद रखा जाएगा BC चावडा जी ने उस समय actively तो RC business चालू नहीं किया था लेकिन उन्होंने एजे company के MD के भाई होने के नाते इस company को support करने की ठान ली और उन्होंने अपनी downline तो नहीं बनाई उनकी downline में हम थे उन्होंने दूसरी तीसरी चोथी downline नहीं खोली और हम लोगों को support करना चालू किया अब इस सब्सक्राइब हम दो लोग active थे एक मैं थोड़ा इस business के अंदर active था और एक उस समय तक ओपी शर्माजी आ चुके थे दो लोग active थे और दो लोग active लेकर काम करे थे उनकी team भी काम करी थी तो BC चावड़ा मेरा business थोड़ा कम था मेरे पास बहुत ज़्यादा यूं कहें कि बहुत ज़्यादा serious लोग नहीं थे लेकिन ओपी शर्माजी की team में बहुत serious लोग थे तो BC चावड़ा जी पूरा आपना maximum time जो है वो उनकी team में देना चालू किया और हम बारबार request करते थे और request करने के बाद वो हमें time नहीं दे पाते थे लेकिन थोड़े दिन बाद जब वो एक दो meeting में हमें दे दे थे तो हम उसको भरपूर आनन लेते थे भरपू को उसका सयोग लेते थे बहुत सारे लोगों को इकष्टा करके हम खड़ा कर देते थे और इस तरह से धीरे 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 मिटिंग चालूगी हमारा business उदेपूर में चालूआ हिमत नंगर में चालूआ अज business के अंदर जो hall का कर्चा होता था जो contribution का आज हम लेते हैं कि जितने भी लोग meeting में आते हैं वो सब लोग अपना प्रा contribution देते हैं लेकिन उस समय ऐसा कुछ था नहीं कोई भी आदमी एक पैसा भी देने के लिए तैयार नहीं था और उस समय सारा का सारा पैसा हमें लग जात तो ultimate यह बात आई सामने कि आपको contribution तो रखना पड़ेगा अब contribution की जुई बात करते थे प्रोलम आती थी हर वेक्तिव विरोध करता था जिसका पैसा नहीं लग रहा था वो विरोध करता था और जिसका पैसा लग रहा था वो कहता था कि contribution होना चाहिए ultimate काफी मदों मशकत के बाद यह डिजन हुआ की contribution रखा जाना चाहिए और पहली बार आरसिम की सेमिनार हुई उसमें 20 रूपीज चार्ज रखा गया तो बहुत लोगों ने विरोध किया 20 रूपी चार्ज भी रखने नहीं दिया तो वहाँ पर यह कहके गया कि हम वहाँ पर आपको नास्ता कराएंगे और आपको आश्री होगा कि हमने पहली जो मिटिंग हुई दी दादी धाम के अंदर वहाँ पर हमने 20 रूपे का प्रोग हर व्यक्ति अपना-पना कंट्रिबिशन देता है और कंट्रिबिशन देने के साथ ही वह अपना काम चालू करता है आज जो बड़े-बड़े मिटिंग होते हैं सेमिनार होते हैं यह कंट्रिबिशन के ही होते हैं अगर किसी के एक व्यक्ति के अगर यह सारे पैसे लगने हो होते तो साइड वो कभी भी मीटिंग सक्सेस्पूल नहीं होती और यह बिजनस इस लेवल पर पहुंसता नहीं है हर आदमी को कीमत अदा करनी पड़ती है और कीमत अदा करने से ही कामयब होता है क्योंकि जब तक कीमत अदा नहीं करोगे सीखने के लिए तब तक उसकी कोई व आफसीर होगा कि हम खाने में उस समय ज्यादा महेंगा ही थी और खाने में हमने गुलाब जमन बनवाए और गुलाब जमन जो है थोड़े से प्रोलम आगे थोड़े जल गए थे वो उसके अंदर थोड़ी सी हलकी हलकी बीनी-बीनी बदबू आने लगी थी तो आफसीर मकसद उसको भूल जाते हैं लोगों का दिमाग हम डाइवर्ट कर देते हैं हमारे यहां पर अगर आप डाइवर्ट करेंगे दिमाग को तो बिजनिस जो है दिरी दिरे आपका डाउन होगा कम होगा इसलिए कभी भी डाउन मत कीजिए आप इस बिजनिस में क्यों हैं क्यों करना चाहते हैं, आपका मकसद क्या है, क्यों मीटिंग कर रहे हैं, क्यों सेमिनार कर रहे हैं, ये मकसद अगर आपका क्लियर रहेगा, तो प्रोलम आपको कम से कम होने वाली है, इसलिए कभी भी इस तरह का काम आप न करें, हमेशा सीधा-सीधा आपका मकसद का ध्यान रखते में इस बिजनस के बारे में आप बताएं इस तरह के बहुत सरे चलेंज हमें इस शुरुवाती रूप में इस बिजनस के अंदर आते थे आने वाले समय में जिसे दिसे वक्त बढ़ रहा था अलगर तरह के चले जा रहे थे अगले एपिजोड में हम आने वाले समय में क्या च मुक्सान हमें हो जाते थे दो लोगों की लड़ाई में कई टीम जो है खराब हो जाती थी ऐसे कई समझ्याओं का सामना करना पड़ा अर्षिम बेनिस को और यह सारे जिक्र हम आने वाले एपिसोड के अंदर आपके साथ करते जाएंगे दोस्तों एक बार फिर मैं आपसे निवेदन कर दूँ कि आप इस चेनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बैल आइकन पर बटन दवाना मत भूलिए अपनी टीम के सारे लोगों को शेर कीजिए और इटियास के बारे में जा आज भी जैसा कि हमने जाना की लगातार काम करने से आज मीं सीखी जाता है प्रेक्टिस में के में पर्फेक्ट और आपको हर्जीज की कीमत अधा करनी है जब आप कांट्रिबूट करते हैं तो लोगों को थोड़ा-थोड़ा लेकर इन्वोल कर लेते हैं जब व्यक्ति को उसका चाल लेकर आप इन्वोल करते हैं तो उसे ऐसास होता है कि इसके नदर मेरा भी जुड़ा हुआ है और इसलिए जितना इन्वोल्मेंट टीम का बढ़ाते जाएंगे आपको उतनी ज़्यादा कामिया भी हासिल होगी इस बिजनस के अंदर दोस्तों आपने पैसेंस के थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद